Welcome to AjitkR. आज के इस वीडियो में हम लोग भिन्नों का vargmul nikalna सीखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, रूट अंडर नौ बट्टा सोलह का vargmul nikalna है। तो इसके लिए सबसे पहले इसका गुणनखंड कर लेना है। तो देखिए नौ को हम क्या लिख सकते हैं, तो नौ को हम तीन गुना तीन के रूप में लिख सकते हैं, तीन तिया हो जाएगा नौ। और इसके बाद देखिए नीचे में क्या है, सोलह, और सोलह को हम क्या लिख सकते हैं, तो सोलह को हम चार गुने चार के रूप में लिख सकते हैं। चार गुना चार करेंगे तो सोलह आ जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर रूट है तो रूट का चिन्ह लगा देंगे। अब देखिए अगर हम यहाँ पर से रूट को हटाएंगे तो इसमें से क्या होगा, यहाँ पर दो गो तीन है तो इसमें से एक तीन बाहर निकल जाएगा। और नीचे देखिए यहाँ पर दो चार है, अगर हम इसे रूट से बाहर निकालेंगे तो इसमें से एक चार बाहर निकल जाएगा। तो तीन बटा चार ये हो जाएगा इसका आंसर। सेकेंड क्वेश्चन, तो देखिए जैसे कि हमने पहले प्रश्न को सॉल्व किया था ठीक उसी प्रकार से इसे भी सॉल्व करना है। तो यहाँ पर है रूट अंडर छत्तीस बट्टा एक सौ इक्कीस, तो इसका कर लेना है गुणनखंड। तो देखिए छत्तीस को हम क्या लिख सकते हैं, तो छत्तीस को हम छः गुना छः के रूप में लिख सकते हैं। छः गुना छः करेंगे तो छत्तीस आ जाएगा। और एक सौ इक्कीस को हम क्या लिख सकते हैं, तो एक सौ इक्कीस को हम ग्यारह गुना ग्यारह के रूप में लिख सकते हैं। इसका गुना करेंगे तो एक सौ इक्कीस आ जाएगा। इसके बाद रूट है तो यहाँ पर देंगे रूट का चिन्ह। अगर हम यहाँ पर से इस रूट को हटाएंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ पर दो छः है तो इसमें से एक छः बाहर निकल आएगा। और यहाँ पर दो ग्यारह है, अगर हम इसे रूट के बाहर में लाएंगे तो इसमें से एक ग्यारह बाहर निकल जाएगा। तो देखिए इसका यहाँ पर आंसर आ गया छः बटे ग्यारह। तीसरा क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर जो भिन्न दिया है वो मिश्रित भिन्न में है। इसे सबसे पहले हम साधारण भिन्न में बदलेंगे और साधारण भिन्न में बदलने के लिए नीचे वाले संख्या का गुना इसके साथ किया जाता है, फिर गुना करने के बाद जितना आता है उसको ऊपर वाले संख्या के साथ जोड़ दिया जाता है। तो देखिए छत्तीस का गुना चार के साथ करेंगे तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा और एक सौ चौवालीस में पच्चीस को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ उनहत्तर। और नीचे में क्या है छत्तीस, तो छत्तीस को उसी तरह से हम लिख लेंगे और इसके बाद रूट है तो यहाँ पर हम देंगे रूट का चिन्ह। अब देखिए हम इसमें इसका गुणनखंड कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर है एक सौ उनहत्तर, तो एक सौ उनहत्तर को हम तेरह गुना तेरह इसके रूप में तोड़कर हम लिख सकते हैं और छत्तीस को हम छः गुना छः के रूप में लिख सकते हैं। इसका गुना करेंगे तो छत्तीस आ जाएगा और तेरह का गुना तेरह के साथ करेंगे तो एक सौ उनहत्तर आ जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर है रूट का चिन्ह, तो यहाँ पर हम रूट का चिन्ह लगा देंगे।
अब देखिए अगर हम यहाँ पर रूट का चिन्ह हटाएंगे तो देखिए यहाँ पर क्या है, दो तेरह है, तो इसमें से एक तेरह बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर है दो छः, अगर हम रूट को हटाएंगे तो इसमें से एक छः बाहर निकल जाएगा, तो तेरह बट्टा छः ये हो जाएगा इसका आंसर। चौथा क्वेश्चन, तो देखिए यहाँ पर है रूट अंडर अस्सी बट्टे चार सौ पाँच, इसका हमें वर्गमूल निकालना है। तो सबसे पहले हम इसमें इसका गुणनखंड ज्ञात करेंगे, या नहीं तो इसे हम यहीं पर काट कर छोटा कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर है अस्सी और नीचे में है चार सौ पाँच, तो ये पाँच से कट जाएगा। तो इसे हम पाँच से काटेंगे तो सोलह बार में कट जाएगा, सोलह पंचे अस्सी, और इसे पाँच से काटेंगे तो पाँच अट्ठे चालीस हो जाएगा और पाँच एक कम पाँच। तो देखिए ये हो गया सोलह बट्टा में इक्यासी और रूट है तो रूट का चिन्ह। इसके बाद इसका गुणनखंड करेंगे तो देखिए सोलह को हम चार गुना चार के रूप में लिख सकते हैं और इक्यासी को हम नौ गुना नौ के रूप में लिख सकते हैं। नौ नामा हो जाएगा इक्यासी। अब देखिए यहाँ पर रूट है तो रूट का चिन्ह। अब क्या करना है तो इसमें से देखिए अगर हम रूट को हटाएंगे तो इसमें से एक चार बाहर निकल जाएगा और इसमें से एक नौ बाहर निकल कर आ जाएगा, तो चार बटा नौ ये हो जाएगा इसका आंसर। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।